WhatsApp group voice call problem WhatsApp में ये बहुत सारे लोगों को आ रही है। मान लीजिए आपने अपने किसी दोस्त को कॉल किया, आपने किसी सिंगल बंदे को कॉल किया, आप सिंगल बंदे से कॉल पर बात कर रहे हैं, लेकिन आपको नोटिफिकेशन शो हो रहा है Group Voice Call. तो इसका मतलब क्या है? आपका WhatsApp हैक हो गया है, आपकी कॉल और कोई सुन रहा है जो आपके WhatsApp ग्रुप है उनको भी आपकी कॉल की आवाज आ रही है। हो सकता है कुछ भी हो सकता है। तो यहां पर मैं आपको सारी जानकारी दूंगा कि ये क्यों आ रहा है, इसे हटाते कैसे हैं, क्या आपका WhatsApp हैक हुआ है या नहीं, पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। बस वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। तो यहां पर मैं आपको लाइव कॉल करके दिखाता हूं। मैंने अपने एक दोस्त को कॉल कर लिया, मैंने ग्रुप कॉलिंग नहीं की है, अपने दोस्त को पर्सनल में मैंने कॉल किया, एक कॉल को रिसीव कर लिया मैंने, ठीक है। अब यहाँ से मैं बैक आता हूँ तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर क्या मैसेज मिल रहा है। आप देख सकते हैं Group Voice Call, जबकि यहाँ पर क्या नोटिफिकेशन आना चाहिए, ये वाला नोटिफिकेशन आना चाहिए, tap to return to calls, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या नोटिफिकेशन आ रहा है, Group Voice Call. तो दोस्तों ये WhatsApp का एक बग है, ये WhatsApp का एक ग्लिच है। इससे आपको डरना नहीं है, घबराना नहीं है। आपके WhatsApp में कुछ भी नहीं हुआ है, आपका WhatsApp हैक नहीं हुआ है, ना ही आपकी कॉल कोई सुन रहा है, ना ही ग्रुप में कोई आपकी कॉल सुन रहा है। इससे आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। दोस्तों ऐसे ग्लिच WhatsApp में आते रहते हैं, ऐसे जो बग है WhatsApp में आते रहते हैं, तो इससे दोस्तों आपको डरना नहीं है। यहाँ पर आप टैप करेंगे तो आप कॉल वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पर आप आएंगे तो देखेंगे यहाँ पर वॉइस कॉल वाला ही ऑप्शन आ रहा है, जबकि ये वाले मोबाइल में आप देखेंगे यहाँ पर नाम शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या शो हो रहा है, Group Voice Call, ठीक है। तो इससे आपको डरना नहीं है। यहाँ पर आपको एक काम कर लेना है, बस WhatsApp को अपडेट कर लेना है। जो WhatsApp का लेटेस्ट वर्जन है आपको वो डाउनलोड कर लेना है, प्ले स्टोर में जाना है और आपको WhatsApp को अपडेट कर लेना है अगर अपडेट आया है तो। अगर अपडेट नहीं आया तो आपको चेक करते रहना है, जब जैसे ही WhatsApp में अपडेट आएगा तो ये जो बग है फिक्स हो जाएगा, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। आपको घबराना नहीं है, अपने WhatsApp को डिलीट वगैरह नहीं करना है। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से हेल्प मिली होगी। वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी वीडियो और देखना चाहते हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.